Hi everyone, welcome back to the channel AGHistoryCompanion. So in this video we are going to cover topic number 8, that is ancient authority. Uh, छोटा सा topic है ये. So let's start. Extraordinary uniformity suggests a single authority. Uh, Harappan civilization में कुछ extraordinary uniformity थी, तो, uh, उससे क्या पता चलता है कि शायद वहाँ पे एक सिंगल AUTHORITY हो पूरे एरिया पे, तभी तो इतनी यूनिफॉर्मिटीज़ देखने को मिली हैं। नेक्स्ट is, अब क्या क्या सिमिलैरिटीज़ थी। सबसे पहले पोट्री, पोट्री हर जगह सेम थी, सील्स भी सेम थी, वेट्स एंड BRICS और सेटलमेंट्स, जो सेटलमेंट्स थे वो प्लान्ड थे और हर जगह सेम प्लानिंग थी, तो इस वजह से आर्कियोलॉजिस्ट, आर्कियोलॉजिस्ट को लगता है कि एक सिंगल AUTHORITY थी। सेंटर ऑफ पावर, अब मेन सेंटर ऑफ पावर क्या था उस टाइम पे? सो, नो इमीडिएट आंसर, इस क्वेश्चन का कोई आंसर मिला नहीं है आर्कियोलॉजिस्ट को अभी तक। एक लार्ज, लार्ज बिल्डिंग मिली थी मोहनजोदारो पे, जिसको, अ, आर्कियोलॉजिस्ट ने पैलेस बोला है, लेकिन अभी भी उसके कोई स्पेक्टेकुलर फाइंड्स नहीं मिले हैं कि उसको, अ, कि उसके अंदर राजा वगैरह रहते थे या ऐसे कुछ भी एविडेंसेस नहीं मिले हैं। और एक स्टोन स्टैचू मिला है जिसको, अ, आर्कियोलॉजिस्ट ने लेबल किया है प्रिस्ट किंग। अब उन्होंने प्रिस्ट किंग नाम ही क्यों दिया? This is because archaeologist were familiar with the Mesopotamian history and its priest kings and have found parallels in the Indus region. क्योंकि आर्कियोलॉजिस्ट को पता था कि मेसोपोटामियन जो history है उसमें भी ऐसे कुछ स्टैचूज़ मिले हैं जिनका नाम प्रिस्ट किंग था, तो उन्होंने उसको इंडस सिविलाइजेशन के पहले रख के इन स्टैचूज़ का नाम प्रिस्ट किंग रखा। Ritual practices not well understood, लेकिन हड़प्पन सिविलाइजेशन की रिचुअल प्रैक्टिसेस भी अभी अच्छे से पता नहीं है, ना ही अभी तक ये पता चला है कि, अ, हड़प्पन सिविलाइजेशन में पॉलिटिकल पावर किसके पास थी। सो, अ, अब हर आर्कियोलॉजिस्ट के अलग-अलग ओपिनियंस होते हैं ना, तो वैसे ही, अ, अ, हड़प्पन सिविलाइजेशन के जो आर्कियोलॉजिस्ट थे उनके अलग-अलग op-, ओपिनियंस थे। चार ओपिनियंस गिवन हैं। First one is Harappan society had no rulers and that everybody enjoyed equal status. तो कुछ आर्कियोलॉजिस्ट को ये लगता है कि वहाँ पे कोई रूलर्स थे ही नहीं और सारों को इक्वल स्टेटस मिला था। <clears throat> Next one is there was no single ruler, there वा-, हाँ, there was no single ruler, Mohenjodaro and Harappa both had a separate ruler and so forth. कई आर्कियोलॉजिस्ट को ये लगता है कि वहाँ पे कोई सिंगल रूलर नहीं था, अलग-अलग थे, जैसे मोहनजोदारो का अलग हो गया, हड़प्पा का, हड़प्पा का अलग हो गया, ऐसे ऐसे हर साइट्स के अलग-अलग रूलर होते थे। Next one is there was a single state. कईयों को लगता है वहाँ पे सिंगल स्टेट है क्योंकि अभी हमने बताया कुछ सिमिलैरिटीज़ थी आर्टिफैक्ट्स में, जैसे Standardise ratio of bricks, establishment of settlements near the raw material, मतलब रॉ मटेरियल के पास वो, अ, सेटलमेंट्स एस्टेब्लिश करते थे। अभी हमने क्राफ्ट प्रोडक्शन वाले टॉपिक में पढ़ा ना कि जहाँ पे उनको मटेरियल मिलता था वहीं पे वो अपना, अ, सेटलमेंट एस्टेब्लिश कर लिया करते थे। और जो लास्ट थ्योरी है वो क्या है, entire communities could have collectively made and implemented, मतलब उनको ये लगता था कि सारी कम्युनिटीज़ हैं कलेक्टिवली डिसीजन लेती थी और उनको इम्प्लीमेंट करती थी। अब इसमें से कुछ Multiple Choice Questions देख लेते हैं। हाँ, एक बात और कि मेरा टेलीग्रुप, Telegram Group है, तो अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप उस पर, अ, मैसेज कर सकते हैं। अ, उसका Telegram Group का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अ, डाल दूँगी, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर लेना। और कोई भी डाउट हो मैं आपको उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। और मैं अपना बेस्ट दे रही हूँ कि भाई जितने भी क्वेश्चंस निकल सकते हैं एक टॉपिक्स में से मैक्सिमम निकाल के दूँ, और उसके अकॉर्डिंग मैं हर एक टॉपिक की अलग वीडियो बना रही हूँ ताकि आपके लिए हेल्पफुल रहे। सो, uh, MCQs are first, इसमें ये टॉपिक छोटा सा है ना, बस इसमें ओपिनियंस वगैरह हैं, तो कुछ ज़्यादा MCQs निकले ही नहीं, दो तीन ही हैं। First is Harappan artefact show extraordinary uniformity, तो क्या एविडेंस हैं जो, अ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यूनिफॉर्मिटी दिखाते थे? सो, अ, ऑल, अ, सारे ऑप्शन ही राइट हैं। Poetry, seals and weights, bricks, all. Next point is a stone statue labelled known as. अब एक स्टोन स्टैचू मिला है, उसको उसका नाम क्या रखा है, उसको क्या लेबलिंग दी है? प्रीस्ट, किंग्स, राजा या priest kings. So right option is priest kings. Next one is identify the picture, इस पिक्चर को आइडेंटिफाई करो। सो, अब अथॉरिटी वाला चैप्टर पढ़ रहे हैं तो this is a priest king. अब इस पिक्चर को रिमेंबर कैसे कर सकते हो आप कि भाई ये देखो, थोड़ा वैसे तो अभी आधी डैमेज हो चुकी है, लेकिन इस, अ, पिक्चर में जो ये, अ, मूर्ति बना रखी है जिस, जिस भी पर्सन की है, इसको देखने से ही पता चल रहा है कि इस, अ, पर्सन में थोड़ा सा एटीट्यूड है। तो उस, उस अकॉर्डिंग मैंने भाई रिमेंबर कर रखा था कि ये प्रीस्ट किंग की है। So that is enough for today.